प्यारे बच्चेों, सत्ष्रीकाल, मैं गुर्प्रित कौर, मैं आज तो हनु जमात अठ्मीदा तीजा पाठ राणी साहिब कोर पड़ान लगी हैं पारदी तर्ती बहादरा सूर बीरा दी तर्ती है, एथोंदे मर्द ही नहीं, और तां भी बहुत बहादर हैं एखोजी एक मिसाल है, राणी साहिब कोर, जिसने अपने पेक्यां दी रियासत नू दुश्मना कोनों बचाओन लई, डट के मुकाबला कीता, ते अपनी रियासत नू गुलाम होन तों बचाया आओ हना सी पाट शुरू कर दे हां, राणी साहिब कोर, उना दी जीवनी बारे पढ़ दे हां, राणी साहिब कोर, पंजाब देती हां स्विच, ओ बहादर शेरनी है, जिसने बहुत मुश्कल समे पंजाब दी रियासत, पंजाब दी रियासत पट्याला, नू दुश्मना दे हत्थों बचाया, पट्याले दे महाराजा अमर सिंग, ओना तो पिच्छों, ओना जदोना दा पुत्तर साहिब सिंग, की नाम है साहिब सिंग, याद रखने हैं तुसी, पट्याले दे महाराजा दा नाम अमर सिंग, ते ओना दे पुत्तर दा नाम की है साहिब सिंग, ज आज जड़ा संबालना पे अपने पिता दी मौत तंबाल. सिट्टे वज़ों, क्यों क्यों ना दी उमर? छोटी सी, साथ साल दी उमर सी. ते फिर की होया? सिट्टे वज़ों रियासत दी वागडोर, एक तो बाद, एक बड़े चलाक, तोखे बाज दे, क्यों सिर्फ अपना ही फाइदा देख रहे साल? जिस कारण? रियासत दी हालत दिनों दिन निगगर दी गई. इस करके रियासत दी हालत दिनों दिन खराब हुन दी रही, कमजोर हुन दी रही. महराज अमर सिंग दी वड़ीज पुतरी, बीबी साहिबकोर, की नाम है? बीबी साहिबकोर. फते गड़ दे सरदार, जैमल सिंगनल व्याई होई सी. राणी साहिबकोर ने अपने पेक्यां दी रियासत, केडी रियासत ची पटे आला. जिमें केसी पिछे ही पाड़ चुके हाँ, रियासत पटे आला. जदो उनाने ए हाल सुनिया, ता उसदा दिल काम बुठिया. उस विच, की दे वेच वीबी साहिबकोर विच? एक चंगे परबंदक वाले सारे गुण सान. ते इस दे नाल देश प्रती प्रेम भी कुट-कुट के परया होया सी. कीसी पहले नमबर ते परबंदक वाले गुण, ते दूजा सी देश प्रती प्रेम. ओना वेच कुट-कुट के परया होया सी. पटे आले नाल एक ता पेक्यां दे रिष्टे कारण मों. दूजा कौम दी रियासत ते तीजा साहिब सिंगनाल पैन दा प्यार. इना ख्याला ने उसनू टिक के ना बैठन देता. उसने सारी गल अपने पती सरदार जैमल सिंगनाल सांजी किती. अते पटे आले जान दी इजाजत मंगी, आग्या मंगी. सरदार जैमल सिंग्ग. ओ भी हालतों अंजान नहीं सन. रियासत दी जो हालत सी ओ उस बारे चंगी तरह ओ जान दे सन. इस हालतों अंजान नहीं सन. ओ अजे ही स्तिती वेच ना ना कर सके. उनाने ना नहीं किती ते आग्या दे दिती. फिर आग्या मिलन तो राणी साहिब को और पटे आले आगे. उसने रियासत दे अमीरां वजीरां ते दरबारी सरदारानू इकठ्यां किता. सारे आनू इकठ्य कर लिया बुलाया उनानू. रियासर दी सारी हालत दसी ते परबांद दी वागडोर अपने हत्ताँ विच लैले हार एक मैक में दी देख बाल आपनी निग्रानी हेट करनी शुरू कार दिती सारे मैक में हुन राणी साहिब कोर खुद देख रहेने राज दे सारे अंदर ले परबांद नू ठीक तरा सुधार रहा वड़ी खोड सरदारा जड़े रिश्वत लैरे संजड़े उत्हों दा पैसा खा रहे सं रियासर दा उनानू सजामा दितिया दो साल दी कठन मेनत दे पिच्छों बिबी साहिब कोर ने अकलमंदी ते बहादरी नाल का दे ना अकलमंदी अते बहादरी नाल रियासत दे सारे परबंद ठीक हो गया कि दी बहादरी नाल राणी साहिब कोर दी बहादरी ते अकलमंदी नाल सारा राजबरबंद ठीक हो गया की होया फिर पर इस समय जीन्द दी रियासद केड़ी जीन्द दी रियासद उते अंग्रेज अफसर टॉम्सन ने हमला कर दिता पर आवे जीन्द दे महाराजे दी फोज ने मुकाबला था बहुत कीता पर टॉम्सन दी फोज गिन्ती वेच ज्यादा सी जीन्द दी जड़ी फोज सी ओ काट सी ते टॉम्सन दी जड़ी फोज सी ओ ज्यादा सी ते सिख्षी होई वी सी पूरी तरां ट्रेंड सी टॉम्सन दी जड़ी फोज सी बीबी साहिब कोर नू जदों सिख रियासद देखो एक सिख रियासद सी जीन्द वी बी साहीब कोनों जद으 सिख रहासत जीन दे खुस जान दी, खबर मिली, खुस जाना हथो निकल जाना, क्यों? किन्ने हमला किता सी टॉम्सन ने? जे जित जानदा थे ए जड़ी जीन दी रहासत सी, और टॉम्सं दे कोल आ जाने सी, ते वी बी बी साहिब कोनों विल्कुल तोभी जंगाना लगया जो लोने सुनया कि सिख रियासते टॉम्सन ने हमला किता है ता उस दा बचारी लश्क्र लैकि आप जीन्दपांची सुन महाराणी साहिब कोर राणी साहिब कोर आप जीन्दपांच तॉम्सन जिनन जीन्द में दुआतला सि अपने वर जीन्दट्रीबग जयत चुक्ड थे क्यों ओदे कोल फोज भी जादा सी ते ओ सिखी भी ओई सी ते ओ जितन ही वाला सी पर साहिब कोर नू पोँच दिया देखके उसनू सारी बणी बणाई खेड विगड़ दी जापी उसनू लगया होनो जेतन ही सकेगा क्योंकि राणी साहिब कोर अपनी फोज लेके उथे पोँच चुके सन साहिब कोर दे हुकम नाल उस दी फोज ने टॉमसन दी फोज दे हम लागा देता टॉमसन दी फोज नू पाज जान तो बिणा कोई रा नाल लबया टॉमसन दी जड़ी फोज सी हो लड़ाई दे मैदान विच्चों पाज जी गई उने समय आद रखने 1974 1974 दे स्याल दी रुत सी रियासत दा कम अरामनल चल रहा सी अरामना की में चल रहा सी क्योंकि राणी साहिब को ने सारे प्रबंद्नू अपने हत्था मिच लेले आ सी थे साब कुछ थीक थाक हो चुक्या सी फिर अचानक एक दिन हरकारा राजमेल वेच आया उसने राणी साहिब कोर्नू दस्या हरकारा आया राजमेल वेच उनने की दस्या राणी साहिब कोर्नू की दस्या कि अंटा राव मरहट्टे दा ख्याल किदा अंटाराव मरहट्टे, एद उसी नाम याद रखने, त्या अनल, अंटाराव मरहट्टे दा ख्याल, पट्याले उत्ते अचंचेत हमला करंदा है, देखो पट्याले दे उपर हमला करंदी साजिस जडियों चाल रही सी, किदे वलों, अंटाराव मरहट्टे वलों, ओ र अग्य बाद रहे हैं। बिब्वी साहिप को और दा खोन उबाले खान लगा। जोदो उनने एक गल सुनी कि पट आले उते हमला होन वाला है, ता उनना दा खोन उबाले खान लगा। उनना एक शाहि दरबार लाया। सारी गल सरदारां ते दरबारियां नाल कीती ते दरबारियां दा त्यान आपने वल कर दिया फर्माया उन्हानी की क्या दरबारियानू मेरे प्यारे प्रावो पहला वी नान्नु मल्व जीत दियां शत्रांज दियां चालना कारण मरहट्यां दे मुह नू लव लग चुक्या सी द्यासत पट्याला नू देखके ओना दे मुविच पाणी पार आया है क्यों? ओ सोच रहे सान कित्थे ता एक औरत दा राज है? एहो कारण है कि ओ नित नमे सूरज पट्याला वाल वददे आ रहे हन की करण? हमला करण ली ओना दिये मर्जी है कि एत्थों दा सारा मालस बाब काबू कर लाएन जो कुछ भी पट्याला र्यासत को लए ओ दे उत्ते अपना कबजा कर लिया जाए सारी सुतंतरता खोल लाएन किस अडिस सुतंतरता नू खोल लेना चाहन दे ने ते इस र्यासत नू गुलामी दिया जन्जीरा विच जकड दित्ता जावे किस र्यासत नू पट्याला दी जे तुसी अपनी इज़त बचाणा चाहन दे हो ता तुहान नू इस दा मुल कुर्बाननी दी शकल विच देना पवेगा ओनाने अपने सर्दारां ते दर्बारियानू बुलाके ओनानू ये सारी हालत दस्सी कि जे तुसी अपनी र्यासत नू बचाणा चांदे हो अपनी इज़त नू बचाणा चांदे हो तो ता नू की करना पवेगा कुर्बानी देनी पहेगी, कुर्बानी देनी त्यार रहना पहेगा आओ, इकटे हो के अपनी इज़त, ते कौम दी इज़त लई तरम युद वेच जूजिये इस समय मेरा ते तुहाड़ा सब देम ते हान दा वक्त है साहिब कोर्दा लम्मा पाशन सुनके दरबारियां दा खून खौल उठया देश प्यार दे वल्वले जाग उठे ते ओ सब जंगलई त्यार हो गए मर्दापुर्दी था आते याद रखने है तुसी जगादा नाम मर्दापुर मर्दापुर्दी था आते इक पासे अंटा राओ ते लच्मन राओ मर्षटे सदार ती हजार तक दी गिंती दी हत्यार बांद फौज लेके आ गए किन्नी फौजी ये तुसी याद रखने है ती हजार अंटा राओ ते लच्मन राओ मर्षटे इना दी फौज है ती हजार दूजिय पासे सहभवकोर्धी फॉज एक पासे इना दी फॉज है मरहर्ट्याँ दी दूस्य पासे सहभवकोर्धी ऐनी किन्य न US रख़वका ख़़ सथ हजार सहभवकोर्धी फॉज रख़वकोर्दी 7,000 देश पगत सिर्थ ली ते रख मैं दानने जंग विच आडटे सेर्टली ते रख पाव अपने जान दी बाजी लौन ली त्यार सानो एसलियो मैं दानने जंग विच आगए किदा मुकाबला कर ली? मर हट्टे आदा जिना दी फोज किनी सी? ती हजार तलवारा म्यान विचो कड़न तो पहला साहिब कोर ने मर हट्टे सरदार वल हर कारा पेज के सूचना पेज़ियो दे वल होका पेज़िया होका देन वाले नूँ पेज़िया की क्या? ते एक सुनेहा दित्ता जो इस तरह सी सुनेहा पेजिया आण्टा राव मर हट्टे वल पट्याला एक सिख्रियासत है जिस दी इज़त ते कौमी अनकवे इस गालदी आग्या नहीं दे सकदी के बिना किसे कारण दे उस दी प्रजानू तंग किता जाए ना हक लुट्या पुट्या जाए आते असी चुप बैठे रही इस वक्त तो अड़े वासते दो ही गल्ला हान उदे कौल दो ओप्शन्स है न केडिया केडिया के जाता तुसी अपनी फौज वापस लाजाओ या मैदान वेच नित्तर के दो हाथ दिखाओ दो उनानू ओप्शन दितिया गया या ता केंदे अपनी फौज नू वापस लाजाओ या फिर मैदान वेच आओ आके लड़ाई करो हर कारे ने ए चिठी अंटा राव नू दित्ती ते उसने पढ़के लच्मन राव दे हवाले कर दित्ती उना दो हानू पहला वांगू नानू मल दे दिवाए प्रोस्यां ते यकीन सी की प्रोस्या ने दिवाया सी? देख दियां? उना ने सोचिया के आखर रियास्तादी प्रबंदक एक इस्त्री ही है की सोचिया? की रियास्तादी प्रबंदक एक इस्त्री ही है ना ओ सड़ी एननी फोजदा किते मुकाबला कर सकती है? मरहट्टे सरदाराने ए सोचे है ना कि इस तरी यह मुकाबलानी कर सा दिकी किता फिरोना ने मरहट्टे सरदाराने जांगदा बिगल वजाओंदा हुकम देता ओनाने दूसरी जड़ी ओप्शन सी ओनू सब विकार किता थे जांगदा बिगल वजाओंदेता दोही पासी तलवारान लिश्कियां तीरान दा तीरानाल तलवारान दा तलवारानाल मुकाबला होया तीजे पैर तक देंदे तीजे पैर तक बहुत प्यानक हालत हो गई सी दें तलवारान लगगा शांप आगई अंटा रावनों फोज दा देल टोटदा दिसया अंटा रावनों लगगया कि ओधी फोज जड़ी होन मुकाबला नहीं कार सकदी ठक चुकी है उसने फोज नूत शाहिद करन लई बहुत हला शेरी दिती मर्दा पूर्दी पूमी एक वार फेर परलोदा नमोना बन गई एक पासे मर हटे आपने नाम दी लाज रखन लई मर के वी पिछे ना हटन दा प्रण करी बैठे सान एक पासे कौन सान मर हटे ते दूजे पासे सरदार अपनी कौम भी आन ते शान कायम रखन लई सिर्ट लीते रखके लड़ रहे सन चारे पासे लोथा ही लोथा सन दोनों तिरा जड़ियां डट के मुकाबला कारियां सन कोई भी हार मनननों त्यार नहीं सी दोहां तिरा दी सर तड़ दी बाजी लगई होई सी आखर सांज होंते लड़ाई मठी पैय गई साहिब कोर ने सरदारा नाल सला किती ते एक राध असया की राध असया? के होन ब्यारी थक्के टुट्टे हान होनों अपने खेम्या विच बे सुर्थ पैय हान जे रात नू छापा मार्या जावे ता दुश्मन ना न संजोगा ना खड़न जोगा रहेगा सरदारा ने इसलानू सेर्मत्थे मन्या फे की किता अद्धी राध समासी अचन्चेत अचानक ही नगारे ते चोट मारी गई जैकारे बुलाए गए साहिब कोर दी फौज तुफान वांगवदी वैरी दे खेम्या विच अद्धी रात नू होए इस अचानक हमले कारण पगदड माच गई उस दी फौज पुखे शेर्वांगजी इक कंटे दी लगा तार लडाई ना मर हट्यां दे पैर उखडगे ओ लडाई व्यच मुकाबला ना कार सके ते ओ मैदान छड़के नास गई जित साहिब कोर दी होई देखों कोंज ते साहिब कोर दिन चड़े राणी साहिब कोर दी फौज दे सिपाही रंजीत नगारा बजांदे पटे आले पहुंचे जेत दा परतीक है साहिब कोर दी बहादरी दियां तुम्मा पै गईयां इस तरह बहादर सिंग्णी ने सिख तरम दी ते देश दी इज़त बचा लई उसने मर हट्याना टक कर लाके ये सिद कर दिता कि सिद किता कि इस देश दे ते इस कौम दे मर्द ही बहादर नहीं सगों और तावी किसे गलों पिछे नहीं हन बीबी साहिब कोर दा ना पटे आले दे राज कराने दियां बहादर महा राणियां विच्चों सब तों पहला लिया जान दा है सो बच्चेव एसी सड़ा पाठ राणी साहिब कोर इस विचेशी पड़े है कि किस तरह राणी ने औरत हों दे बावजूद अपने दुश्मनादा डट के मुकाबला कीता ते अपने पेक्यां दी रियासत पटे आलानू दुश्मनादा गुलाम हों तों बचाया तनवाद